नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी कमार इस असोगी डूरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों में नमस्कुक सैनी है और आज के सब्सक्राइब अब समझ जा रहा है छोटी सी टैपनेशन है एलेक्ट्रिकल एंजिरिंग के अंदर या एलेक्ट्रिकल जो पैरामिटर रहते उनके अंदर कि वार्टेज बॉल्टेज क्या होता है इसको हम थोड़ा समझ लेते हैं और एक च्छोड़ा सब्सक्राइब कर सकते हैं यह एक्जाम में कहीं आपको पूंच रहा है या इस टाइप का टॉपिक तो चली समझ लेते हैं तो उसस्ते मैंने एक दो डेपनेशन अधिक फिर मैं एक्स्पेन करूंगा पहले देख लेते हैं कि वाल्टेज क्या है इसके बारे में लिका है कि वाल्टेज इस दपोटेशल डिफ्रेंस इन चार्ज विडवीन टू पॉइंट इन एन एलेक्ट्रिकल फील और एलेक्ट्रिकल सर्किट तो वॉल्टेज क्या है थैसा बॉल्टेज एका प्रॉटेशल डिफरेंस है और यहां पर कुछ मॉल्टेज है इसको डिफरेंस है बॉल्टेज यह इन ऋकर है कि वोटेज है Guru बॉर्टेज अब डिफेरेंस को और एकक्स्प्रिन करोंगे बच्चे समझेंगे थोर समझते हैं की वॉल्टेज is the pressure from an electrical circuit power source that push, ये बड़ा पढ़ना that push charge electrons through a conductive loop एक conductive loop या electrical circuit या closed loop circuit में जो current flow होती है current का प्रवहा होता है वह किसके कारण होता है? वह voltage के कारण ही होता है voltage क्या एक प्रकार का? electrical pressure भी बहुन सकते हैं आप इसको कि एक प्रकार का दवाव है जो charge particles को क्या करता है electric conductor में one place to another place पर flow करने में मदद करता है, जाने में मदद करता है पहुचाने में मदद करता है तो यदि voltage नहीं होगा तो उस बाइर में कितना ही current हो, कितना ही ampere हो, हमको सौक नहीं लगेगा कहने का मतलब उसमें electricity का प्रवार नहीं होगा कहने का मतलब, voltage क्या है एक प्रकार का electrical pressure है एक प्रकार का electrical दवाव है जो की current को electric conducting buyer में one place से लेके another place तक क्या करता है प्रवार करता है, flow करता है पहुचाता है तो point A से point B तक electric current को flow करने में जितना pressure लगता है जितना दवाव लगता है चाल लगता है उसको हम बोलते हैं voltage इसलिए इसको बोला जाता है potential difference between two points clear या इसको इसने बोल सकते हैं बिभांतर बिभां में अंतर potential difference इसके बाद हमसे लगा है unit of voltage unit के होती है बोल्टी बोलते हैं लेकिन ये कहां से आई उसके लिए the SI unit of voltage is bolt ठीक है बोल्ट तो ऐसा unit है लेकिन such that 1 volt equal to 1 joule per coulm it is represent Y volt ठीक है capital V से को represent करते हैं voltage को जबकि current को represent करते हैं MPR से और power को represent करते हैं W से ये W, A, N, V कहां से आई ये सभी अपने particular एक-एक बैग्यानिक है यहनोंने research किया search किया इनको खोज की है उनकी नाम पर ही इनके जो है symbol आगे जैसे voltage जो है V से denote करते हैं this means that one coulm of charge will gain one joule of potential energy when it is move between two locations where the look electric potential difference is one world यह तो यह हो गया तो मैं जो बोलना चाहरा था कहने करता हूँ the bolt is named after Italian physician जो थे बैगने थे Alessando Volta ठीक है Alessando Volta थे तो इनके नाम पर ही एक V symbol से denote किया जाता है bolt की unit who invented एक chemical inventory यहनोंने chemical inventory का अविस्कार किया था तो यह हम बताना चाहरा है इस वीडियो माद्यम से कि voltage क्या होता है voltage इसके बार आप समझे होगे एक करणा potential difference है यह electrical pressure है जो electric current को यह charge particles को electric conductor में one place tonus of place पहुंचाने में मदद करते हैं मतलब कि current का flow होने में help करते हैं उसकों बोलते है voltage ठीक है तो एक छोटा सा topic था छोटी definition थी जिसके माद्यम से आपको help मिलेगी voltage समझे में electrical parameter के बारे में और next video lecture में हम आपको electric current and power के बारे में समझाने का प्रयास करेंगे और उम्मीद करते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार के आने topics की latest जली जली वीडियो फब्लिस करते रहेंगे तो वीडियो इंश्टॉप करते हैं मिलते हैं एक और interesting एजूसन लेटेट वीडियो साथ अब तक भी नमश्कार फोसे